हेलो एवरीवन, मैं Abha शर्मा, आपकी हिंदी अध्यापिका। आज हम कक्षा छः में मीरा मगन भई नामक शीर्षक का अध्ययन करेंगे। भक्ति काल की कवित्री मीराबाई द्वारा रचित है। इस पद में श्री कृष्ण की महिमा के गान के साथ ही यह बताया गया है कि ईश्वर द्वारा सदा अपने भक्तों की विपत्तियों का नाश कर उनकी सहायता करते हैं। मीराबाई सोलहवीं शताब्दी की कृष्ण भक्त और कवित्री थी। उनकी कविता कृष्ण भक्ति के रंग में रंगकर और गहरी हो जाती है। मीराबाई कृष्ण की दीवानी और परम भक्त है। उन्होंने अनेक पद लिखे हैं। मीरा के काव्य में कृष्ण भक्ति पर अनुपम वर्णन मिलता है। आज भी उनके द्वारा रचित भजन बड़ी श्रद्धा के साथ गाए जाते हैं। मीराबाई का जन्म राजस्थान के राजपूत घराने में हुआ था। उनका विवाह तेरह साल की उम्र में उदयपुर के राजा महाराणा सांगा के पुत्र भोजराज से हुआ था। दुर्भाग्यवश भोजराज की मृत्यु हो गई और मीराबाई संसार से विरक्त होकर कृष्ण भक्ति में लीन हो गईं। उनके ससुराल वालों को मीराबाई का इस तरह कृष्ण भक्ति करना अच्छा न लगा तो उन्हें तरह तरह से सताया जाने लगा। इस पद में उसी समय का वर्णन है जब मीराबाई कृष्ण की भक्ति में लीन थी और राणा, उनके देवर राणा ने उन्हें मारने के लिए एक सांप भेजा, लेकिन भक्तों पर यदि प्रभु की कृपा हो तो जहर भी अमृत बन जाता है। तो प्रस्तुत है ये पद, मीरा मगन भई हरि के गुण गाए, सांप पिटारा राणा भेजियो मीरा हाथ दियो जाए, न्याय धोए जब देखन लागी सालिग्राम गई पाए। अर्थात परिवार की लोकलाज को बचाने के लिए उनके देवर राणा ने मीरा को मारने के लिए सांप का पिटारा भेजा, लेकिन जब मीराबाई नहा धोकर आई तो उन्होंने पिटारा खोला तो उसमें पूजा का विशेष पत्थर शालिग्राम पाया, लेकिन कृष्ण की दीवानी मीरा पर इसका कुछ भी असर ना हुआ। जहर का प्याला राणा भेजो अमृत दीन बनाए, हाथ धोए जब पीवन लागी हो गई अमर अचाए। फिर राणा उन्हें मारने के लिए जहर का प्याला भेजते हैं, जिसको मीरा खुशी खुशी पी जाती है और उसके पश्चात भी उनकी मृत्यु नहीं होती है। मीरा की अनन्य भक्ति भाव से जहर भी अमृत में बदल जाता है, जिसे पी करके वह अमर हो गई। अर्थात जिस पर कृष्ण की महिमा का हाथ हो, जिस पर कृष्ण का हाथ हो उसको जहर भी अमृत बन जाता है। सूल सेज राणा ने भेजी, दीजियो मीरा सुलाए, साँझ भई मीरा सोवण लागी, मानो फूल बिछाए। अर्थात फिर राणा ने एक और चाल चलता है और सूली की सेज उसको देता है। जैसे ही साँझ होने पर मीराबाई सोती है तो वह सेज फूलों के समान कोमल बन जाती है। अतः पूरा सेज ऐसे हो जाती है मानो किसी ने फूलों की को ही बिछाया हो। मीरा के प्रभु सदा सहाई, राखे बिघन हटाए, भजन भाव में मस्त डोलती, गिरधर पे बलि जाए। अर्थात मीरा के प्रभु भगवान कृष्ण जो हैं वो हमेशा भक्तों पर बिगन अपनी उनकी बिगन हटा देते हैं और मीराबाई अपनी मस्ती में डोलती रहती हैं और अपने भजनों में श्री गिरधर यानी कृष्ण भगवान को ही याद करती हैं और उनके ऊपर बलि होने के लिए कहती हैं। मीराबाई कहती हैं कि हमेशा भगवान कृष्ण, हमेशा प्रभु अपने भक्तों के ऊपर से विघ्न को हटाते हैं। भजन भाव में मस्त होकर के मीराबाई कृष्ण की भक्ति में लीन होकर के कृष्ण रूप के ऊपर भक्ति भाव से भजनों को गाती हुई और उन पर ही उनकी भक्ति में लीन हो जाती हैं। Thank you.